नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी डिस्कशन है वो है Study in Schengen countri और यूरोपियन कंट्रीज़ की एक जनरल डिस्कशन रहेगी। तो यूरोपियन कंट्री का जो जैन फेब का जो इनटेक है ऑलमोस्ट सब कंट्रीज़ के क्लोज़ हो चुके हैं, एक्सेप्ट एक कंट्री को छोड़ के प्रमोटेड कंट्री माल्टा को। माल्टा के जो इनटेक है हर महीने इनटेक है जो जो वहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस हैं, इसलिए माल्टा की प्रमोशन जो हमारे कंसल्टेंट है ज़्यादा करते हैं मार्केट के अंदर। तो साल के अंदर दो ही इनटेक रहते हैं Schengen countries में। जो मेजर इनटेक है सितंबर वाला, जो कि बहुत सारी कंट्रीज़ का ऑलरेडी ओपन हो चुका है, कुछ कंट्रीज़ का ओपन होने वाला है। अगर आपकी डेस्टिनेशन Schengen countries है हायर स्टडीज़ के लिए तो आप Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। तो फर्स्टली कुछ चीज़ें भी अपडेट करेंगे। यूके का जो एक्सपीरियंस रहा है, जो हमारा एक्सपीरियंस है वो हमारी वीडियोस बोलती है। जब भी मैं किसी भी कंट्री के ऊपर वीडियो बनाता हूँ तो उसके मैं फैक्ट एंड फिगर, वहाँ की जो वीज़ा पॉलिसीज़ हैं, तो वहाँ का जो सिस्टम है टुवर्ड्स इंटरनेशनल स्टूडेंट, उसका फैक्ट बताता हूँ। तो जब हमने यूके की वीडियोस डाली थी, मैंने उसमें पहले वार्निंग दे दी थी कि यूके के साथ जो एक्सपीरियंस है दैट इज़ बैड एक्सपीरियंस, वो कभी भी अपने जो वीज़ा पॉलिसीज़ है कभी भी चेंज कर सकती हैं, जिसमें लाखों बच्चे सफ़र हो सकते हैं। तो वही सिचुएशन फिर हुई है और बच्चों के धड़ाधड़ जो वीज़ाज़ हैं रिफ्यूज़ हो रहे हैं। तो मैं फैक्ट बताता हूँ हर एक चीज़ के बारे में, उसके बाद मैं बताता हूँ कि डिसीज़न लीजिए, आपने करना है तो करिए, नहीं तो आपके ऊपर डिपेंड है। मैं झूठ बोल के केस नहीं लूँगा, ये बता कर नहीं लूँगा कि मेरे ये यूके के चार वीज़ाज़ आए हैं तो यूके धड़ाधड़ वीज़ा दे रही है फिर डाल दो। अगर मेरे वीज़ाज़ आए भी हैं, अगर उन्होंने अभी रिफ्यूज़ल स्टार्ट कर दिया तो मैं वो फैक्ट स्टूडेंट्स के साथ बताऊंगा, उसके बाद केस लूँगा। इसी तरीके से इटली, हमारे जो स्टूडेंट हैं वो किस चीज़ से मोटिवेट होते हैं, ये फ्री स्टडी है और वहाँ पर पाँच हज़ार यूरो का स्कॉलरशिप मिलता है, तो आप इटली में केस डालो। और एडमिशन के नाम पर लाखों रुपए बच्चे गलत एजेंटों को दे देते हैं। और पिछले तीन साल से मैं अपनी वीडियोस में लगातार बताते आ रहा हूं कि इटली गवर्नमेंट अभी इंटरनेशनल स्टूडेंट को मेजोरिटी ऑफ रिजेक्शंस कर रही है, बट कोई भी मेरी सुनने के लिए राज़ी नहीं है। इसी तरीके से कोविड का इम्पैक्ट पड़ा था, मैंने उस टाइम मेरी कोविड वाली वीडियोस देख लीजिए, घर में बैठ के वीडियो बनाता था, बच्चों से रिक्वेस्ट करता था कि आप जनवरी तक वेट करें, बट पेशेंस नहीं है। एक पर्सन बोल रहा है जनवरी तक वेट करें और नब्बे पचानवे परसेंट लोग यही कह रहे हैं जो हमारे कंसल्टेंट, वो आ जाओ जी अभी सितंबर, क्योंकि अभी जब कोविड मार्च से स्टार्ट हुआ था, क्लोज हो गया था, जब ये ओपन हुआ तो लोगों ने फिर सितंबर इंटेक बहुत बेचा कि आज सितंबर इंटेक में सब बच्चे कनाडा भेज देंगे, जनवरी इंटेक में भेज देंगे। तो आज की लास्ट सिचुएशन क्या है कि अभी तक कोई बच्चा कनाडा में पहुंच नहीं पाया है। एक्सेप्ट वो बच्चे जिन्होंने इकतीस मार्च से पहले अपने बायोमेट्रिक्स दे दिए थे, उनके रिजल्ट्स आ रहे हैं, उनके वीज़ा स्टैंपिंग हो गए, बट बाकी अभी तक कोई रिजल्ट नहीं आए। तो हम लोगों ने जनवरी की बड़ी प्रमोशन की है, उसमें भी मैं अवॉइड कर रहा हूँ कि आप वेट कर लीजिए पाँच महीने चार, बट वेट का तो ना तो हमारे कंसल्टेंटों का पेशेंस है कि ना वेट करवाएं और ना ही स्टूडेंट्स के अंदर तो ज़्यादा इम्पेशेंस हो जाते हैं कि यार मैं पीछे क्यों रह गया। इसी तरीके से अभी जो सी ए क्यू सस्पेंड हुए हैं, कैंसिल हुए हैं क्यूबिक के छः कॉलेजेस के, तो उसमें भी मैं अभी यही बता रहा हूँ कि हो सके तो आप अपना रिफ़ंड मंगा लें, क्योंकि ये इन्वेस्टिगेशन कब तक चलेगी, पाँच महीने, छः महीने, सात महीने। आप अगर आपने फ़ीस ट्रांसफ़र कर दी हुई है तो आप पाँच या छः महीने वेट करेंगे। तो मैंने तो शुरू से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि पाँच महीने इंडिया में वेट कर लो, कोई फ्रेंच सीख लो, वो तो आपने वेट नहीं किया, तो अभी जो फीस भेजी रही उसके लिए पाँच महीने ज़रूर वेट करेंगे, क्योंकि बहुत सारे जो कंसल्टेंट है वो अभी यही कह रहे हैं कि वेट कर लो, कोई नहीं, उनकी स्टेटमेंट आ रही है कॉलेज की कि वो अभी इमीडिएटली सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा। बट मैंने फिर बता दिया, उसमें ये मैं अपना एक्सपीरियंस है, कम से कम अभी तीन से चार या छः महीने लग सकते हैं, जो कि अभी जो भी कॉलेजेस के उन्होंने सी ए क्यू सस्पेंड किए हैं, आगे अभी वो सी ए क्यू इशू नहीं कर सकते जब तक वो अंडर इन्वेस्टिगेशन है, रिडार के अंदर है वहाँ की सिक्योरिटी के। और बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज भी अभी वहाँ की इमिग्रेशन की रडार के ऊपर हैं, वो उनको भी प्रॉपरली स्क्रूटनाइज करेंगी। तो अवॉइड करें प्राइवेट कॉलेजेस को। प्राइवेट के बारे में मैं डेफिनेट लगातार वीडियोस डालता आ रहा हूँ। तो आज हमारा जो डिस्कशन है Schengen countries के ऊपर, तो मानना फिर नहीं है, जैसे मैं फिर बता दिया कि हमें एक्सपीरियंस है। आप अब प्रोफाइल बताएंगे, प्रोफाइल देखने के बाद कि अगर आप पहले कौन कौन सी कंट्री से रिफ्यूज़ल रिफ्यूज्ड रिफ्यूज़ल आई हुई है तो आपको कौन सी Schengen कंट्री के अंदर अपना वीज़ा डालना चाहिए। बट आपने मानना नहीं है, अगर आपका ऑलरेडी Schengen का वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है तो अभी आपको कौन सी Schengen कंट्री में अपना वीज़ा अप्लाई करना चाहिए वो सिर्फ Crown Immigration वाले बता सकते हैं। मैंने फिर बताया, we are very closely working with many of the Schengen universities और यहाँ पर जो एम्बेसीज है रेगुलर वहाँ पर केस डाल रहे हैं। लेकिन ये नहीं है कि मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ और मैं कहता हूँ कि इसका वीज़ा Schengen का आ गया तो आपका भी आ जाएगा। आपको परसेंटेज बताऊँगा, उसके बाद आपने डिसीज़न लेना है। अभी स्वीडन का भी यही है कि स्वीडन में बहुत सारे लोगों ने गलत पेपर लगा कर वीज़ा लेने की कोशिश की है, तो उन्होंने भी अभी अपने सिस्टम को स्क्रूटनाइज करना स्टार्ट कर दिया है। स्पेन के भी बहुत सारे बच्चों की रिफ्यूज़ल्स आई हैं। लाटविया में भी उन्होंने अपनी वेरीफैक्ट एजेंसी को हायर कर लिया है। स्पेन ने भी ऐसे ही रिफ्यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि स्पेन में वीज़ा डालने से पहले हमें बहुत सारे प्रिकॉशंस लेने पड़ते हैं। इसी तरीके से जितनी भी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं उसमें वीज़ा डालने से पहले आपको क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, कौन सी ऐसी कंट्री है यहाँ पर आप अपने spouse और डिपेंडेंट बच्चों को साथ में ले जा सकते हैं। अगर आपकी मैरिज न्यू है तो आपको कौन सी Schengen country में वीज़ा डालना चाहिए यहाँ पर आपका वीज़ा इकट्ठा आए। अगर आपकी मैरिज पुरानी है, साथ में आपके डिपेंडेंट बच्चे हैं, तो आपको कौन सी ऐसी Schengen country में वीज़ा डालना चाहिए जहाँ पर आप सबका वीज़ा इकट्ठा आए। ये सिर्फ Crown Immigration ही आपको बता सकती है, जिसको एक्सपीरियंस है। हमें देखते हुए बहुत सारे लोग फिर प्रमोशन करनी स्टार्ट कर देते हैं कि हम भी भेजेंगे। जब वो केस डाल देते हैं, पाँच सात रिफ्यूज़लें आ जाती हैं, या उन स्टूडेंट की वहाँ पर फीसें फंसा देते हैं, फिर Crown Immigration से अप्रोच करते हैं कि सर आगे बताइए क्या करना है। मैंने इस फिर बताया कि हमें एक्सपीरियंस है, लेकिन गारंटी किसी भी चीज़ की नहीं है। जो आपको गारंटी पर का वर्ड यूज़ करता है किसी भी कंट्री और चैनलों के ऊपर बैठ के गारंटियां भरते हैं, मैं तो सरप्राइज़ हो जाता हूँ। पढ़े लिखे लोग हैं आप और बताते हैं कि मैं हंड्रेड परसेंट यूके का वीज़ा लगवाएंगे, हंड्रेड परसेंट भी लिखा होता है, हंड्रेड परसेंट हम ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा लगवाएंगे, हंड्रेड परसेंट हमारे कनाडा के रिजल्ट है। वो भाई अभी, अभी तक हमारे तो कोई हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आए नहीं है, चाहे वो Schengen countries हैं, चाहे जो चाहे वो सिंगापुर है, चाहे साइप्रस है। साइप्रस ने भी बहुत रिफ्यूज़ किए हैं, सिंगापुर ने भी बहुत रेगुलर रिफ्यूज़ कर रहा है। फिर भी चैनल के ऊपर हम यही दुहाई डालते हैं कि यूके के हमें अभी भी हमारे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट हैं। वो आप तो कुछ समझने की कोशिश करें, आपने नहीं समझना है पब्लिक ने, फिर क्या होता है कि आप लोग ही ठगे जाते हो इन हंड्रेड परसेंटों के चक्कर में। चलो मर्जी आपकी है। तो हमारे पास अगर आपने Schengen countries में जाना है, किसी भी वहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करना है, मैं आपको कुछ प्रोग्राम्स बताऊंगा। अगर आप MBA करना चाहते हैं Schengen countries में, तो मैं कुछ Schengen countries आपको बताऊंगा, क्योंकि हमारे बहुत सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट MBA के लिए प्रेफरेंस देते हैं अच्छी कंट्रीज़ को, जैसे यूके को हुआ, यूएसए को हुआ, ऐसी कंट्रीज़ को प्रेफरेंस देते हैं। मैं वहाँ की फ़ीस या उससे कम फीस में आपको Schengen countries की लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ में MBA के ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकता हूँ। मेरे पास स्विट्ज़रलैंड है, we have a very good options for doing the MBA in Switzerland. कौन कौन सी स्ट्रीम में MBA उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा। इसके बाद हमारे पास नीदरलैंड है, लग्जमबर्ग है, हमारे पास जर्मनी है, फ्रांस है, वहाँ से इवन हमारे पास फिर फिनलैंड है, स्वीडन है और डेनमार्क है, नॉर्वे है। ऐसी ऐसी कंट्री से हम आपकी MBA करवा सकते हैं अगर आप MBA में इंटरेस्ट रखते हैं। MBA आइदर इन मार्केटिंग है और आइदर इन ह्यूमन रिसोर्स में है, आइदर इन चाहे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में है और चाहे आपकी MBA फाइनेंस में है। ये मेरे पास वहाँ पे स्ट्रीम्स हैं। इसी तरीके से अगर आप Schengen country से किसी भी टाइप की बैचलर डिग्री और मास्टर डिग्री किन में करना चाहते हैं, मास्टर डिग्री डाटा साइंसेज में, इवन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में we have a lot of options. Even aeronautical engineering में, एरोस्पेस में आप वहाँ पर मास्टर डिग्री करना चाहते हैं, इवन बायो मेडिकल इंजीनियरिंग में अपनी बैचलर या मास्टर डिग्री करना चाहते हैं, इवन अगर आप वेटनरी से रिलेटेड या एग्रीकल्चर से रिलेटेड स्टूडेंट्स हैं तो उसमें अपनी मास्टर करना चाहते हैं या बैचलर डिग्री करना चाहते हैं तो उसके भी हमारे पास ऑप्शंस हैं। इवन अगर आप अपनी हॉस्पिटैलिटी में कैरियर बनाना चाहते हैं तो हॉस्पिटैलिटी के लिए मैं बेस्ट से बेस्ट Schengen countries आपको ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकता हूं। अगर आपने आईएलटीएस के साथ डालना है तो कौन सी ऐसी कंट्री में अपना आप वीज़ा डालें, यहाँ पर आपके मैक्सिमम चांसेस हैं वीज़ा आने के। तो हमारे पास चाहे आपने ह्यूमैनिटीज़ में कुछ करना है, चाहे आपने मेडिकल एमबीबीएस से रिलेटेड मेरी बहुत सारी वीडियोस हैं Schengen में, मैं एमबीबी से एमबीबीएस से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकता हूँ। इवन आपने नर्सिंग में कुछ करना है, इवन फार्मेसी में कुछ करना है, इवन आपने डेंटिस्ट्री में अपनी कोई डिग्री करनी है इन Schengen countries में, इवन आपने फिजियोथेरापिस्ट में कुछ करना है, इवन आपने लेबोरेटरी टेक्नीशियंस में अपनी कोई बैचलर या मास्टर डिग्री करनी है, इवन आपने रेडियोलॉजिस्ट में अपनी या मास्टर डिग्री करनी है, तो मेरे पास लॉट ऑफ ऑप्शंस है। इवन ह्यूमैनिटीज़ में अगर आप कुछ करना चाहते हैं, इवन इंटरनेशनल लॉ के ऊपर कुछ करना चाहते हैं, इवन आप मैरीन मैरीन इंजीनियरिंग के ऊपर कुछ करना चाहते हैं, तो आपको मैं Schengen की बेस्ट से बेस्ट कंट्रीज़ बता सकता हूँ आपके बजट के अकॉर्डिंग। इवन Schengen के अंदर मैंने बताया है पांच ऐसी कंट्री है जो कि इंटरनेशनल स्टूडेंट को फ्री स्टडी प्रोवाइड करती हैं, लेकिन आपकी प्रोफाइल कैसी है that is very important. Schengen countries के Crown Immigration बहुत ही स्पेशलाइज्ड है। हम वहाँ पर रेगुलर बच्चों को हायर स्टडीज़ के लिए भेज रहे हैं और हमें हर एक कंट्री के टेस्ट के बारे में मालूम है, यूनिवर्सिटी के टेस्ट के बारे में मालूम है। तो लोग हमें <clears throat> अभी ये कमेंट्स भी लिखते हैं, सर आपके service charges बहुत ज़्यादा है, ये तो हम नहीं अफोर्ड कर पाएंगे, तो वो पर्सन ऐसे करता है, वो कंसल्टेंट ऐसे करता है। मैंने फिर बता दिया, जो भी हमारे service charges है वो हम रिज़ल्ट के लेते हैं वीज़ा के बाद। <clears throat> ऐसा नहीं है कि जो बाकी कंसल्टेंट हैं फ्री स्टडी के नाम पर सिर्फ आपका फ्री यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवाने के बाद डेढ़ डेढ़ लाख रुपया ले लेते हैं, तो वो कंसल्टेंट इट मीन्स अच्छे हैं हमसे जो सिर्फ एडमिशन के नाम पर, फ्री स्टडी के नाम पे आपसे डेढ़ डेढ़ लाख रुपया ले रहे हैं। तो हमारे जो service charges हैं मैंने फिर बता दिया 2000 यूरो से लेकर 3500 यूरो तक के हैं, डिपेंड है आपने कौन सी कंट्री में हायर स्टडीज़ के लिए जाना है। लेकिन जो हमारे service charges हैं आफ्टर अप्रूवल ऑफ Visa है, लेकिन एडवांस में हम ज़रूर अपनी व्हाट्सएवर जो अमाउंट हमने रखी हुई है 200 यूरो तक की, पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये, वो ज़रूर हम एडवांस में लेते हैं जो कि नॉन रिफंडेबल है।
हर एक फैक्ट बताकर मैं आपका केस लूँगा। और मैं ये नहीं कहता कि आप Crown Immigration से अपना काम कराएं, लाखों कंसल्टेंट है मार्केट के अंदर, आप सब की सबकी सर्विस लें, सबसे काउंसलिंग लें, उसके बाद अपना डिसीजन लें। लेकिन रिक्वेस्ट मेरी ये भी है तो आप एटलीस्ट Crown Immigration से काउंसलिंग ज़रूर फ्री में ले सकते हैं, आप मुझसे ऑप्शंस ले सकते हैं। उसके बाद यू विल डिसाइड आपने कौन से कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई करना है या कौन सी कंट्री में जाना है, क्योंकि मैं आपको फैक्ट बताऊंगा आइदर Whatsapp के ऊपर, आइदर मेल के ऊपर, अदर आइदर फ़ोन के ऊपर, तो डिसीज़न आपका होगा। और बहुत सारे लोग ये भी कमेंट्स लिखते हैं, सर वो एजेंट ये कहता है, ये एजेंट वो कहता है। वो देखिए उनका धंधा है, लेकिन मेरा फ़र्ज जो मेरा कॉन्शियस है मैं वही बताऊंगा, लेकिन बताऊंगा हंड्रेड परसेंट ट्रुथ। और लोगों का ये भी ख्याल रहता है कि फ़ॉरेन कंट्रीज़ में बहुत इजी सर्वाइवल है। आज की डेट में किसी भी फ़ॉरेन कंट्री में इजी सर्वाइवल नहीं है, सोच समझ कर जाना है किसी भी फ़ॉरेन कंट्री में, लेकिन आपको मैं ट्रुथफुल इन्फॉर्मेशन देकर ही उस कंट्री में भेजूंगा जहां पर भी आपने जाना है, वहां की सिचुएशन कैसी है, जॉब है या नहीं, मैं सब ट्रुथ में बताऊंगा। Thereafter you will take the decision. अगर आपकी किसी भी फॉरेन कंट्री में पढ़ने की सलाह है, पढ़ने का एम है, तो Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट सर्विस प्रोवाइड कर सकता है आपके बजट के अकॉर्डिंग। तो अगर आप मेरे चैनल पर और भी इस टाइप की वीडियोस देखना चाहते हैं, क्योंकि मेरे चैनल के ऊपर इस टाइप की 600 से ज़्यादा वीडियोस हैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के ऊपर, तो उनको भी आप ब्राउज़ करके देख सकते हैं। मैं हर एक वीडियोस में कोई ना कोई जो अपडेट्स रहता है किसी भी कंट्री का वीज़ा रिफ्यूज़ल्स के ऊपर, वीज़े आ रहे हैं, उसकी मैं अपडेट देता रहता हूँ। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.